शरत पवार ने दिल्ली में एंसीपी कार्यकारिनी की बैठक बुलाई जिसमें अजित पवार समेट नौ नेताओं को पार्टी से निकालने के फैसले पर मुहर लगाई गई बैठक के बाद शरत पवार ने कहा कि पार्टी का अध्यक्ष मैं ही हूँ शरत पवार ने उम्रवाली टिपणी को लेकर अजित पवार पर पलट वार भी किया NCP कार्यकारिनी की बैठक के बाद राहुल गांधी ने शरत पवार से मुलाकात की उधर कॉमरेस के पृत्वीराज चवान ने NCP में बगावत के लिए शरत पवार को जिन्मेदार ठहराया राहुल गांधी और मलिकारजुन खडगे ने राजस्थान के नेताओं के साथ चार घंटे तक बैठक की मीटिंग में सचिन पाइलट भी मौझूद थे बैठक के बाद सचिन पाइलट बदले बदले नजर आए उन्होंने माना कि उनके मुद्दों को पार्टी ने सुलजा दिया है पाइलट ने कहा कि पार्टी जो काम देगी वो करूँगा बैठक के बाद मलिकारजुन खडगे ने कहा कि राजस्थान में इतिहास बदलेगा राज्य का वर्तमान और भविश्य दोनों कॉंग्रेस के हातों में सुरक्षित है अकाली दल के अध्यक्ष सुखबीर बादल ने चंडीगर में जिला प्रधानों और विधान सभाग शेत्र इंचार्जों के साथ बैठक की और बीजेपी के साथ गटबंधन को खारिस किया सुखबीर बादल ने कहा कि उनकी पार्टी का गटबंधन बीएसपी के साथ है इस बीच पंजाब में बीजेपी के नए अध्यक्ष सुनील जाखड अमरितसर पहुँचे और स्वर्ण मंदिर में माथा टेका उनके साथ गुजरात के पूर्व सीएम विजय रुपानी भी मौजूद थे सुनील जाखड ने भी अकाली दल के साथ गटबंधन की अटकलों को खारिस किया मध्यप्रदेश के सीएम शिवराज सिंग चौहान ने सीथी पेशापकान के पीडित आदिवासी को अपने निवास पर बुलाकर माफी मांगी मुख्यमंत्री पीडित का हाथ पकड़कर सीएम हाउस के भीतर ले गए कुर्सी पर बैठाया, पाव धोए, आरती उतारी और तिलक लगाया शौल ओढ़ा कर शिवराज ने उसका सम्मान किया शिवराज सिंग के माफी मांगने के बाद कॉंग्रेस ने निशाना साधा कमलनात्थ ने कहा कि मुख्यमंत्री को सिर्फ कैमरे से मतलब है चंद्रेयान तीम की लॉंचिंग की तारीक तै हो गई है इसी महीने की 14 तारीक को दोपहर के धाई बजे चंद्रेयान तीम की लॉंचिंग होगी चंद्रेयान तीम को बुधवार को लॉंचिंग यान में फिट किया गया है इस मिशन का पूरा बजट 651 करोड रुपे का है अगर चंद्रयान 3 मिशन काम्याब होता है तो भारत दुनिया का चौथा देश बन जाएगा इससे पहले अमेरिका, रूस और चीन चंद्रमा पर अपने स्पेस क्राफ्ट उतार चुके है चंद्रयान 3 में एक रोवर भी है, जो चंद्रमा की धर्ती पर घुमेगा दिल्ली में बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेंद्र शास्त्री का कारेक्रम चल रहा है तीन दिनों तक चलने वाले कारेक्रम के पहले दिन हनुमन कथा का आयोजन किया गया में सीसी टीवी से भी नजर रखी जा रही है कल बाबा बागेश्वर का दिव्य दर्बार लगेगा बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए भक्तों का सैलाब उमड रहा है पहले पांच दिनों में करीब सत्तर हजार शद्धालू पवित्र गुफा तक पहुंचे उम्मीद की जा रही है कि एक हफ़ते में भक्तों का आकड़ा एक लाख पार कर जाएगा बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए देश के अलग-अलग राज्यों से लेकर नेपाल तक से भी शद्धालू पहुंच रही है अमरनाथ यात्रा की शुरुवात एक जुलाई से हुई थी जो 31 अगस तक जारी रहीगी यात्रा के लिए जम्मू कश्मीर प्रशासन की ओर से खास तैयारिया की गई है सुरक्षा के भी चाक चौबंद इंतिजाम किये गए है